हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज इस अंक में हम आपको समझाएंगे ज्योतिष पाठशाला के तहत कि हम कैसे पहचानें हमारी जन्म राशि क्या है, है ना। पिछले अंक में हमने आपको बताया था कि कैसे पहचानें हमारा लगन क्या है। आज हम बताएंगे हमारी राशि क्या है। दो चीज़ें आपको देखनी आनी चाहिए। आगामी अंकों में फिर बहुत कुछ हम धीरे धीरे ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे। आइए पहले आज का पंचांग देख लेते हैं। 17 जनवरी सन 2021, दिन रविवार, पौष मास, शुक्ल पक्ष, संवत 2077, तिथि चतुर्थी, नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद, राहु काल 4:30 से 6, दिशा शूल पश्चिम दिशा। जन्म राशि बहुत ही मूल्यवान होती है और आपको अपनी जन्म राशि का पता होना चाहिए कि कैसे पता करें कि हमारी जन्म राशि क्या है। या जैसे आप कुंडली देखना सीख रहे हैं तो आपके पास कोई कुंडली लेकर के आ जाए तो आप कैसे पता लगाएंगे कि इसकी जन्म राशि क्या है। अक्सर सब पूछ लेते हैं छोटी सी, और पता क्या है, ये मुश्किल से एक मिनट का चैप्टर है ये। ज्योतिष बहुत आसान है, बस आप जैसे सीख रहे हैं ना लगन से, आप ऐसे सीखते जाइए। मैं आपसे वायदा करता हूँ कि मतलब हर गुरु का ये मन होता है कि उसके शिष्य उससे आगे चले जाएं, है ना, अगर गुरु मन से सोचें तो। अब मैं आप कहेंगे ऐसे कैसे, ऐसे ऐसे। हर माता पिता का क्या मन होता है कि मेरी औलाद मुझसे भी आगे जाए, मेरी औलाद मुझसे भी ज़्यादा तरक्की करे। भाई ऐसे गुरु का मन होता है, है ना। तुम किसी को अच्छा समझाओगे, अच्छा बताओगे, अपनी कुंडली अच्छे से देखोगे, अपने बच्चों की देखोगे, तो कहीं ना कहीं किसी कोने में मैं याद ज़रूर आऊँगा, है ना। तो इसलिए मैं अच्छा प्रयास करूँ आप सबके लिए। आप दो बातें ध्यान रखें। पहली बात कि जिसके पास डेट ऑफ बर्थ सही हो, डेट ऑफ बर्थ सही हो, समय सही हो, टाइम, बर्थ ऑफ पैलेस, तीन चीज़ें सही होनी चाहिए। और आपके पास आजकल सबके पास लैपटॉप है, मोबाइल में भी ज्योतिष के सॉफ्टवेयर हैं, और हम प्रयास भी करेंगे कि हम एक ऐसा सॉफ्टवेयर आपको दे देंगे आगे आगे अपने संस्थान के हिसाब से कि आपको बहुत उससे आगे मदद मिल जाएगी। अब आपने डेट ऑफ बर्थ भी उसके पास क्लियर नहीं है, जन्म समय क्लियर नहीं है, फिर उसकी जन्म राशि नहीं पता लग सकती। फिर तो जो नाम उसका पुकारा जाता है उस पुकारते नाम का पहला अक्षर किस राशि के साथ जुड़ा होता है वैसे आप बताएंगे। वो चैप्टर मैं बाद में लूँगा, लेकिन पहले चैप्टर ले रहा हूँ। यदि डेट ऑफ बर्थ क्लियर है, उस व्यक्ति की जन्म पत्रिका बनी है, तो हम उसकी राशि कैसे पता लगाएंगे। अभी मैं आपको एक कुंडली दिखाऊंगा, उससे आपको समझ में आएगा। एक जो जन्म लगन होता है, जो बेसिक चार्ट होता है, जो हम कुंडली का एक मैप बनाते हैं, नक्शा बनाते हैं ना, इस टाइप से आपने देखा होगा। कितने खाने होते हैं उसमें, कितने खाने होते हैं हमने बताया था। भाव कितने होते हैं, ट्वेल्व है ना, बारह खाने होते हैं, बारह भाव होते हैं, इन्हें घर भी कहा जाता है, बारह हाउस होते हैं, ट्वेल्थ हाउस होते हैं। किसी भी हाउस में, ध्यान से सुनिएगा, जन्म पत्रिका के किसी भी हाउस में, एनी हाउस, जहां चंद्रमा लिखा हो, क्या लिखा हो, चंद्रमा, और चंद्रमा के साथ जो संख्या लिखी हो, जो नंबर लिखा हो, जन्म पत्रिका के डेफिनेशन लिखो, परिभाषा लिखो, कुंडली के किसी भी भाव में चंद्रमा के साथ जो राशि हो या जो नंबर हो, वही उस व्यक्ति की जन्म की राशि होती है। कुंडली में जहां भी चंद्रमा बैठा हो और वहां जो अंक लिखा हो, बस वही उसकी राशि होगी। अब आइए ऐसे एक उदाहरण देते हैं। कुंडली देखो, चंद्रमा जहां लिखे हैं, चंद्रमा के साथ क्या लिखा है, फोर नंबर, चार नंबर लिखा है चंद्रमा के साथ फोर। चौथे नंबर की कौन सी राशि हमने पढ़ाई थी, अगर आप उंगली पे याद करें, कैसे याद किया करते हैं, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क। चौथे नंबर की कौन सी राशि, कर्क। तो इस बच्चे की, इस जातक की जन्म की राशि क्या हो गई, कर्क राशि हो गई। अब एक कुंडली हम आपको दिखाते हैं तुला लगन की, ओ, लगन कह रहे हैं तुला राशि की। ये देखिए, इसमें चंद्रमा किस नंबर के साथ लिखे हैं, किस अंक के साथ लिखे हैं, सात नंबर के साथ।
छः चंद्रमा और सात नंबर बना है ना, तो कौन सी राशि हो गई इसकी? सात नंबर की कौन सी राशि होती है? तुला। इस जातक की जन्म की लिब्रा राशि हो गई। एक उदाहरण और दिखाते हैं मकर लगन का, वो सॉरी मकर राशि का। ये देखिए, चंद्रमा किसके साथ लिखे हैं? टेन नंबर के साथ लिखे हैं ना, या टेन नंबर चंद्र के साथ लिखे हैं या चंद्र टेन नंबर के साथ लिखे हैं, बात एक ही है। चंद्रमा दस नंबर के साथ लिखे हैं, दस नंबर की कौन सी राशि होती है? मकर, कैप्रिकॉर्न। तो इस जातक की जन्म की राशि कौन सी हो गई? मकर राशि हो गई। अब ये देखो एक चीज़ हमने आपको लगन भी पढ़ाया था, पढ़ाया था ना। लगन कहाँ से देखते हैं? सबसे पहले वाले खाने से, वो वहाँ वो फिक्स है, वहाँ कोई भी नंबर आ सकता है, लेकिन राशि चंद्रमा पूरी कुंडली में कहीं भी जा सकते हैं। समझ गए आगे? तो ये ऐसे हम जन्म की राशि देखते हैं। अब तीन चीज़ें ध्यान रखना, लगन कैसे देखें, जन्म राशि कैसे देखें, और भाव, भाव आपको पता होना चाहिए कि जन्म पत्रिका का कौन सा भाव कौन सा होता है। अब चंद्रमा, जैसे चंद्रमा किसी के पंचम भाव में आ जाए, पंचम भाव में आ जाए, ये देखो एक उदाहरण, यहाँ चंद्रमा पंचम भाव में है, ठीक है। हमने यहाँ जानबूझ के पाँच नंबर नहीं लिखा है, नंबर क्या लिखा है यहाँ? नंबर लिखा है नौ नंबर। अब पंचम भाव कैसे हुआ? अब बहुत लोग क्या समझ लेते हैं नौ नंबर लिखा है ये नौवा भाव है, नौवा हाउस। ना ना ना, ये नाइन्थ हाउस नहीं है, ये भाव पंचम ही रहेगा। हमने उस दिन भी पढ़ाया था। कहाँ से गिनते हैं? लगन के पहले खाने से गिनो, कौन सा खाना आता है ये। देखो लगन को पहला, उसके साइड में दूसरा, थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा उसके साइड में तीसरा, बीच में चौथा, और जहाँ चंद्रमा लिखे कौन सा? पांचवा। तो ये भाव कौन सा है? ये भाव पंचम है, भाव पंचम है, फिफ्थ हाउस है ये, और फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, लेकिन उसमें अंक क्या लिखा है, उसमें नंबर क्या लिखा है, नंबर क्या लिखा है? नाइन। तो इसकी जन्म राशि कौन सी हो गई? नौवें नंबर की राशि कौन सी होती है? भाई इतना टाइम नहीं लगाना है, फटाफट आपको याद होना चाहिए। नौवें नंबर की राशि होती है धनु राशि। इस जातक की जन्म की धनु राशि हो गई, लेकिन चंद्रमा किस भाव में है? पंचम भाव में। तो अभी ये जो मैंने आगे पीछे जितना भी पढ़ाया है, इसको थोड़ा थोड़ा सा कवर करो, थोड़ा थोड़ा सा याद करो। अगर आप पीछे रह गए ना तो ज्योतिष नहीं सीख पाओगे, फिर पीछे रह जाओगे। क्यों? आप मेरे दिल में हो, मेरे पास हो, लेकिन मुझसे फिर भी दूर हो, है ना। अब साथ में मेरे क्लास होती तो मैं एक एक कॉपी देख लेता, एक एक की तुमने तुमने क्या लिखा, तुमने क्या समझा, तुम बताओ, तुम बताओ। अब ऐसे मैं कैसे आपसे पूछ सकता हूँ, है ना। वो दिन भी आएगा, फटाफट कोई ना कोई लाइव का सिलसिला कुछ ना कुछ बना रहे हैं। तो कहने का भाव कि आपको जितना पढ़ाया जा रहा है उतना मत लो बिल्कुल, भले आपको इतना आता है लेकिन फिर भी मत लो। ज्ञान को याद करने में, विकसित करने में कोई बुराई नहीं होती है। तो आज के लिए मैं इतना ही समझता हूँ और बाकी अगले चैप्टर में फिर मैं बताऊंगा कि नाम अक्षर से राशि को कैसे पकड़ा जाता, वो सारी बातें अगले चैप्टर में आपके संग दोहराई जाएंगी। आइए साधकों, समय हो चला आज की ध्यान साधना का। आज की ध्यान साधना में हम जुड़ते हैं भगवती दुर्गा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी वापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलं भुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां। हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, पराम्बा शक्ति का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। अगर आप हमारे संस्थान से वैदिक जन्म पत्रिकाएं बनवाना चाहते हैं, अपनी, अपने बच्चों की, किसी की भी, तो उसके लिए आप संस्थान से संपर्क कर सकते हैं। और आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है और उसका परामर्श आपको चाहिए कि भाई उसका निवारण क्या हो सकता है, उसके लिए भी आप हमारे संस्थान से संपर्क कर सकते हैं। आपके पास डेट ऑफ बर्थ है या नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। हाथ की रेखाओं से भी आपके सवालों का जवाब और आपका समाधान संपूर्ण तरीके से निकाला जा सकता है। आप देश में विदेश में कहीं भी रहते हैं, संस्थान से संपर्क कर सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।